Hello everyone and welcome to my YouTube channel Get Easy Get Growing. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं class seven chapter the state government. आज हम class सेवन से related chapter the state government राज्य सरकार के विषय में बात करेंगे, उनके बारे में जानेंगे। The government, हमारे भारत में जो गवर्नमेंट है वो थ्री लेवल्स पर वर्क करती है, local, state and central. Central means केंद्र सरकार, जिसमें हमारा जो हेड होता है वो कौन होता है? प्राइम मिनिस्टर होता है। स्टेट, स्टेट में मिनिस्टर के रूप में Chief Minister वर्क करता है। एंड लोकल जो गवर्नमेंट होती है वो हमारी विलेज लेवल पर पंचायत के रूप में वर्क करती है। तो इस तरह से सरकार को रन करने के लिए, देश के कार्यों को सुचारू रूप से चलाने के लिए भारत में सरकार की जो व्यवस्था की गई है वह थ्री लेवल्स पर वर्क करती है, local, state and central. The state legislature, जो राज्य का विधान होता है, legislature होता है, वह कानून बनाएगा। राज्य से संबंधित बिल पारित जहाँ पर होते हैं उसको हम state legislature या राज्य विधान कहते हैं। अब जो कानून इस legislature में पारित किए जाते हैं या जो भी बिल बनाए जाते हैं राज्य की फैसिलिटीज़ के लिए, सुविधाओं के लिए, उनको कौन एग्जीक्यूट करता है? उनको राज्यों में एग्जीक्यूट करना, लागू करना, उनको निर-, निर्वाह कराना, उन बिल्स को पारित कराने के बाद संचालित करना, यह कार्य कलेक्टिव रूप में जिनकी जिम्मेदारी होती है वह थ्री वर्क, थ्री स्टेज में वर्क करते हैं। First is governor, then chief minister and then council of minister. Governor, governor को जो नियुक्त किया जाता है वो कौन करता है? हमारा प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट के द्वारा गवर्नर को नियुक्त किया जाता है। और गवर्नर हेड होता है स्टेट लेवल पर, कॉन्स्टिट्यूशनल हेड इसको माना जाता है। और प्रेसिडेंट के द्वारा केंद्र सरकार के रिप्रेजेंटेटिव के रूप में गवर्नर को नियुक्त किया जाता है। गवर्नर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है राज्यों में सरकार को निर्धारित करने की। इलेक्शंस के थ्रू MLA सिलेक्ट किए जाते हैं। उसके बाद जो majority party होती है उसका Chief Minister नियुक्त होता है और उसे सरकार में Chief Minister का पद दिलाने की, शपथ दिलाने की जिम्मेदारी गवर्नर की होती है। Chief Minister अपने कार्य को सुचारू रूप से चलाने के लिए अपने मंत्रियों को नियुक्त करता है। वह कौन-कौन से मंत्रियों को अपने साथ रखने वाला है यह सब डिसाइड करने की जिम्मेदारी Chief Minister की होती है। और Chief Minister निर्धारित करता है कि उसकी कैबिनेट में कौन-कौन से मंत्री होंगे और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर वहाँ पर निर्धारित किए जाते हैं।
Governor जो होता है, the governor is appointed by the president. हमने अभी बात की थी जो गवर्नर होता है उसको प्रेसिडेंट नियुक्त करता है और कितने टर्म्स के लिए, फाइव इयर्स के लिए इसको गवर्नर को नियुक्त किया जाता है किसी भी स्टेट्स में वर्क करने के लिए। पाँच साल का कार्यकाल होता है गवर्नर का। गवर्नर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वह राज्यों में सरकारें सही ढंग से काम कर रही है या नहीं, इस चीज़ को निर्धारित करे और केंद्र के रिप्रेजेंटेटिव के रूप में वह स्टेट के कार्यों की निगरानी रखता है। इसी कारण से गवर्नर को कॉन्स्टिट्यूशनल हेड ऑफ स्टेट कहा जाता है, संवैधानिक प्रमुख ऑफ स्टेट कहा जाता है, चाहे वो किसी भी स्टेट का हो। हमने यहाँ पर तमिलनाडु शो किया है एग्जाम्पल के रूप में, लेकिन किसी भी स्टेट का जो गवर्नर होगा वह उस स्टेट का कॉन्स्टिट्यूशनल हेड कहलाता है, संवैधानिक प्रमुख उनको कहा जाता है। तो इस पिक्चर के माध्यम से हम देख सकते हैं कि जो गवर्नर है उसको अपॉइंट करता है प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट के थ्रू गवर्नर को अपॉइंट किया जाता है और उसका टाइम पीरियड जो होता है वो फाइव इयर्स का होता है। वह फाइव इयर्स के लिए इलेक्टेड किया जाता है और स्टेट्स के कार्यों की देखरेख करता है। गवर्नर ही वह व्यक्ति होता है जो अपॉइंट करता है Chief Minister को। Chief Minister कैसे चुना जाता है ये बात हम आगे जानेंगे, आगे की वीडियो के पार्ट में हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। Chief Minister की ड्यूटी होती है वह अपने कार्यों को सुचारू रूप से चलाने के लिए जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है उनको सिलेक्ट करे और वह एडवाइस कर सकता है। Chief Minister एडवाइस कर सकता है गवर्नर को in the selections of councils of ministers. तो गवर्नर के सामने वह मंत्रियों के नेम रखता है, सुझाव देता है कि इन मंत्रियों को सिलेक्ट किया जा सकता है और वह अपनी कैबिनेट के साइज के विषय में भी सलाह दे सकता है। तो गवर्नर की सलाह से वह अपने मंत्रियों को निर्धारित करता है। अब हम बात करेंगे Chief Minister क्या होता है। हमने पीछे जाना, Chief Minister को नियुक्त किया जाता है गवर्नर के द्वारा, उसको शपथ दिलाई जाती है राज्य में मंत्री के रूप में, Chief Minister के रूप में वर्क करने के लिए। Chief Minister होता क्या है? Leader of the majority party. Majority party वह पार्टी जो इलेक्शंस में सबसे अधिक सीटें जीतने वाली पार्टी होती है और सरकार बनाने के लिए कैपेबल होती है, उसी को majority party कहा जाता है। Legislative assembly is elected as a chief minister. उसका जो लीडर होता है, विधानसभा में उसके लीडर को एज ए Chief Minister नियुक्त किया जाता है। जस्ट एग्जाम्पल हम बात करें, इस समय यूपी में जो सीएम पद के लिए वर्क कर रहे हैं वो योगी आदित्यनाथ हैं, जिनको majority party, बीजेपी की majority party के ये लीडर नियुक्त किए गए थे और अब हमारे स्टेट में चीफ मिनिस्टर्स के रूप में वर्क करते हैं। तो Chief Minister क्या होता है? majority party का लीडर होता है जिसको विधानसभा में अपने लीडर के रूप में चुना जाता है और Chief Minister पद की शपथ दिलाई जाती है। वही Chief Minister अपनी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को निर्धारित करता है। राज्य में जितने भी कार्य होते हैं उन सब का सलाह मशवरा किया जाता है, मंत्रणाएं की जाती हैं और निर्धारित किया जाता है कि किस तरह से कार्यों को संचालित करना है, सुचारू रूप से चलाना है। और इसके लिए Chief Minister अपने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के साथ मीटिंग कर सकता है। Chief Ministers hold collective responsibility. इस तरह से जो Chief Minister होता है उनकी संगठित जिम्मेदारी होती है अपने मंत्रियों के साथ स्टेट लेवल पर सभी कार्यों को सुचारू रूप से देखने की। तो Chief Minister की जिम्मेदारी होती है। ruling party, हम बात करेंगे ruling party क्या होती है। The political party having the majority, वह पॉलिटिकल पार्टी जिसको मेजॉरिटी मिलती है, सबसे अधिक सीटें मिलती हैं सरकार बनाने के लिए और वह सरकार गठित करती है, उसी को हम ruling party कहते हैं। जस्ट लाइक उत्तर प्रदेश में बीजेपी सरकार काम कर रही है तो इस समय ruling party कौन सी हो गई आपकी? बीजेपी हो गई। और तमिलनाडु में डीएमके हो गई। तो डीएमके यहाँ पर तमिलनाडु में अभी सरकार रूप में कार्य कर रही है, तो इसलिए ruling party कौन सी होगी तमिलनाडु की? डीएमके हो गई। और ये पार्टी समय समय पर बदली जा सकती है। फाइव इयर्स के बाद जब इलेक्शंस होते हैं, अगर कोई दूसरी पार्टी मेजॉरिटी में आती है तो वह ruling party के रूप में नज़र आएगी। क्यों यह निश्चित नहीं है कि हर बार एक ही पार्टी ruling party रहेगी। इलेक्शंस के रिजल्ट्स पर डिपेंड करता है कि कौन सी पार्टी ruling party के रूप में वर्क करेगी। अपोजिशन, विपक्ष, इसको हम हिंदी में बोलते हैं विपक्ष। विपक्षी पार्टियां क्या होती हैं? Members who do not belong to the ruling party, way members जो ruling party से बिलोंग नहीं करते, जो सरकार में शामिल नहीं है, वो अपोजिशन, विपक्ष में बैठता है, उनको अपोजिशन पार्टी कहा जाता है। They always criticise the wrong policies of the government, और सरकार जो भी काम करती है स्टेट लेवल पर या आप लोकसभा के लेवल पर भी कहें तो वो वहाँ पर भी विपक्षी कहलाते हैं वो। तो सरकार की जितनी भी पॉलिसीज़ होती हैं, अगर सरकार उसमें कोई गलतियां करती है तो उनकी आलोचना करने की जिम्मेदारी इन अपोजिशन पार्टीज़ की होती है। Just like in UP, SP, BSP and just like Congress, इस समय यहाँ पर विपक्षी पार्टी के रूप में जानी जाती हैं।
Coalition government coalition government क्या होता है? गठबंधन सरकार इसको हम हिंदी में कहते हैं। गठबंधन सरकार क्या होती है? एक टाइम ऐसा कंडीशन आती है जब सरकार बनाने के लिए किसी पार्टी के पास मेजॉरिटी नहीं होती। ऐसी कंडीशन में when two or more political party, जब दो या दो से अधिक पार्टियाँ एक साथ मिलकर सरकार बनाती हैं, तब हम उसको गठबंधन सरकार कहते हैं। तब वह गठबंधन सरकार कहलाती है और वह चुनाव कर, करती है कि कौन सी पार्टी को उसको अपने साथ में रखना है। एग्जाम्पल के रूप में इस समय केरला में हमारी गठबंधन सरकार वर्क कर रही है। तो coalition government क्या होती है? जब दो या दो से अधिक पार्टियाँ मिलकर सरकार का निर्धारण करती हैं। लेजिस्लेटिव असेंबली, विधानसभा क्या है? Each state in India has a legislative assembly. Bharat में जितनी भी स्टेट्स हैं सब में एक एक लेजिस्लेटिव असेंबली ज़रूर है, विधानसभा ज़रूर है। Each state is divided into different areas, और जितने भी स्टेट्स हैं उनको कार्यों को सुचारू रूप से चलाने के लिए, इलेक्शंस को सुगमता से हेल्ड करने के लिए अलग-अलग छोटे-छोटे एरियाज में डिवाइड कर दिया जाता है। उनको हम कंस्टिट्यूएंसीज कहते हैं। कंस्टिट्यूएंसीज उनको कहा जाता है। अकॉर्डिंग टू the population, जनसंख्या के आधार पर इन इलेक्शन क्षेत्र को निर्धारित किया जाता है। तो ये क्षेत्र होते हैं जहाँ पर मेंबर्स नियुक्त किए जाते हैं इलेक्शन लड़ने के लिए, और फिर जो पार्टीज़ के मेंबर जीतते हैं उनको एमएलएज के रूप में वर्क करना होता है। तो इस हिसाब से जो पॉलिटिकल पार्टीज़ यहाँ पर वर्क करती हैं, अलग-अलग तरह की पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं। जो एमएलएज होते हैं वो डिफर डिफर पॉलिटिकल पार्टीज से बिलोंग करते हैं। Just like Congress, just like Bharatiya Janata Party, just like Samajwadi Party, इसी तरह की बहुत सारी पार्टियाँ हैं जो पॉलिटिकल पार्टीज़ के रूप में अपने प्रति प्रतिनिधि को इलेक्शंस में खड़ा करती हैं। और जब वह प्रतिनिधि जीत जाते हैं, वो मेंबर्स जीत जाते हैं, तो वो विधानसभा में एमएलएज के रूप में चुने जाते हैं और वहाँ पर वर्क करते हैं। The people elect one representative, Janata elections के थ्रू एक कंस्टिट्यूएंसी से, एक इलेक्शन क्षेत्र से एक रिप्रेजेंटेटिव को चुनती है जिसको MLA कहा जाता है। मतलब हर विधानसभा क्षेत्र से इलेक्शंस के लिए एक MLA नियुक्त करके जनता के द्वारा भेजा जाता है एज ए रिप्रेजेंटेटिव। वही चुना जाता है जो इलेक्शन में सबसे ज़्यादा वोट लेने के बाद जीतता है।
Who is an MLA? बात वही है, MLA क्या होता है? MLA क्या होता है? Member of the legislative assembly. Legislative assembly विधानसभा का जो मेंबर है जिसको जनता के द्वारा चुनकर भेजा जाता है उसी को हम MLA कहते हैं। जस्ट लाइक यहाँ पर पिक्चर्स में शो किए गए हैं, ये सब तेलंगाना पार्टी के एमएलएज हैं जो नियुक्त होकर विधानसभा में वर्क कर रहे हैं। यहाँ पर हमने एग्जाम्पल दिया है तेलंगाना पार्टी का। इसी तरह से अगर अन्य पार्टीज़ के MLA हैं जो विधानसभा में काम कर रहे हैं तो वो सब उस पार्टी से रिलेटेड एमएलएज कहलाएँगे। नेक्स्ट पॉइंट है आपका लोकसभा और लेजिस्लेटिव असेंबली। लेजिस्लेटिव असेंबली, विधानसभा और लोकसभा, दो सभाएँ होती हैं हमारी, लोकसभा और विधानसभा। लोकसभा में जो मीटिंग्स होती हैं वो केंद्र सरकार के जो मंत्री होते हैं, आपके मंत्रिमंडल में वर्क करते हैं, उनकी जो मीटिंग्स होती हैं, कानून होते हैं, बनाए जाते हैं, वो सब आपके लोकसभा में पारित होते हैं। हर स्टेट से लेवल जितने भी वर्क होते हैं वो सब लेजिस्लेटिव असेंबली मीन्स विधानसभा में किए जाते हैं। तो दो तरह की सदन होती हैं, लोकसभा और विधानसभा। State legislature, राज्यसभा क्या होता है? राज्यों में वर्क करने के लिए राज्यसभा होती है जिसको, जिसके लिए लेजिस्लेटिव काउंसिल भी वर्क करती है। यहाँ पर विधान समितियाँ बनाई जाती हैं जो वर्क करती हैं राज्य लेवल पर, स्टेट लेवल पर। अब दो तरह की फॉर्म्स होती है असेंबलीज की, unicameral legislature and bicameral legislature. Unicameral legislature क्या होता है? इसको हम lower house भी कहते हैं या लेजिस्लेटिव असेंबली भी इसको कहा जाता है। Unicameral legislature वह विधान है जहाँ पर केवल एक हाउस होता है, lower house होता है, जहाँ पर केवल एक हाउस, एक चैम्बर में सरकार वर्क करती है, उसको हम unicameral कहते हैं। एंड bicameral का मीनिंग होता है lower house और upper house, जहाँ पर दोनों सदन होते हैं, लेजिस्लेटिव असेंबली भी और काउंसिल भी, दोनों समितियाँ वर्क करती हैं, lower house भी होता है और upper house भी होता है, उसको हम bicameral legislature कहते हैं। हमारे भारत की अगर हम बात करें तो हमारे भारत में सिक्स स्टेट्स ऐसी हैं जहाँ पर दोनों तरह के सदन हैं, lower house भी और upper house भी। These states are as just like Jammu Kashmir, Uttar Pradesh, Bihar, Maharashtra, Karnataka and Andhra Pradesh. ये सिक्स स्टेट्स हैं जहाँ पर हमारी bicameral legislature है। All names is mention in below also. Andhra Pradesh, Bihar, Jammu Kashmir, Karnataka, Maharashtra, Uttar Pradesh and ये सब स्टेट्स ऐसी हैं जहाँ पर bicameral legislature पाया जाता है।
इन सब स्टेट्स को छोड़कर स्टेट्स हैविंग unicameral legislature, कौन वे सब स्टेट्स जो सिक्स स्टेट हमने हमने अभी पीछे डिस्कस की, उन सब स्टेट्स को छोड़कर ऑल स्टेट्स ऐसी हैं जहाँ पर unicameral केवल एक हाउस पाया जाता है और unicameral विधान वहाँ पर पाया जाता है। तो हमने इस क्लास में क्या क्या जाना? अभी हमने इस क्लास में जाना the governor is the constitutional head of state. The governor is appointed by the president for five years. The leader of majority party who enjoys the confidence, जिनको विश्वास मत मिलता है स्टेट असेंबली में, वो अपॉइंट कर सकते हैं अपने Chief Minister को, जिसको Governor के द्वारा शपथ दिलाई जाती है। The chief minister advises, जो Chief Minister है वो एडवाइज कर सकता है Governor को for the selection of council ministers and size of the cabinet. जो कैबिनेट बनाई जाती है मंत्रियों की, उसके साइज के विषय में वह एडवाइस कर सकता है। The chief ministers hold collective assembly, chief minister की संगठित जिम्मेदारी होती है अपने Council ministers के साथ स्टेट लेवल्स पर जितने भी वर्क होते हैं उनको करने की और उनकी अथॉरिटी लेने की। The state that have only one house, वह स्टेट जिसमें केवल वन हाउस होता है, जिसको हम लेजिस्लेटिव असेंबली कहते हैं, lower house कहते हैं, उसी को हम unicameral legislature कहते हैं, एक सदनीय विधान हम उसको कहते हैं। एंड वह स्टेट जहाँ पर टू हाउसेज होते हैं, just as lower house and upper house, उसको हम bicameral मीन्स द्विसदनीय विधान कहते हैं। तो हमने जाना कि दो तरह के जो विधान होते हैं, unicameral, bicameral क्या होते हैं, who appoints the governor, governor को कौन अपॉइंट करता है, who appoints the chief ministers, chief minister को कैसे अपॉइंट किया जाता है, किस तरह से coalition government बनती है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए and subscribe my channel get easy get growing. आप वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए जिससे आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। Okay, thank you.